yummy और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। और bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिए हमारी आगे आने वाली सभी रेसिपीज़ की जानकारी के लिए।
Hello friends, welcome to my channel Yummy Food Kitchen. आज हम अपने kitchen में बनाएंगे तीखी और चटाकेदार लहसुन की चटनी। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसे हम एक बार बनाकर कई दिनों तक खा सकते हैं। इसे हम बनाने के बाद एयर टाइट कंटेनर में भरकर फ्रिज में रख सकते हैं और फिर हम इसका मज़ा काफ़ी दिनों तक ले सकते हैं। तो आइए हम लहसुन की चटनी बनाना शुरू करते हैं। मैंने ये लाल मिर्ची ली है जिसे मैंने 20 मिनट के लिए भिगो कर रख दिया था। अब हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। इसके लिए हम मस्टर्ड ऑयल ही लेंगे। जीरा डालेंगे, हींग डालेंगे। मस्टर्ड ऑयल के अंदर लहसुन की चटनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। अब हम इसके अंदर लहसुन की कलियाँ डाल देंगे जिन्हें हमने पहले से ही छील कर रखा हुआ है और इन्हें सौटे करेंगे। अब हम इसके अंदर इमली का पल्प डालेंगे जिनके बीज हमने पहले से ही निकाल कर रखा हुआ है। इसे भी इन्हीं के साथ सौटे करेंगे। अब हम इसके अंदर लाल मिर्ची डाल देंगे जिन्हें हमने भिगो कर रखा हुआ था, उनका एक्स्ट्रा पानी हमने निकाल दिया है। अब इसे भी हम सौटे करेंगे। इसे हम तब तक सौटे करेंगे जब तक कि हल्का मॉइस्चर ख़त्म नहीं हो जाता। हमारी ये सभी चीज़ें सौटे हो चुकी हैं। इन्हें हम ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। मैंने इन्हें ग्राइंड कर लिया है। इसी बीच मैंने रंग लाने के लिए इसके अंदर एक बड़ी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाला था, जो मैं आपको नहीं दिखा पाई। अब हम गैस के ऊपर फिर से वही कढ़ाई रखेंगे जिसमें हमने सभी चीज़ें सौटे करी थी। उसके अंदर ऑयल डालेंगे, राई डालेंगे। राई जब चटक जाएगी तो इसके अंदर हम वो लहसुन का पेस्ट डाल देंगे जो हमने अभी बनाया था और इसे भी हम सौटे करेंगे। अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे, थोड़ी चीनी डालेंगे, इससे हमारी मिर्ची का तीखापन बैलेंस हो जाएगा। इसे अब हम तब तक सौटे करेंगे जब तक ये साइडों से ऑयल ना छोड़ दे। हमारी ये चटनी बनकर तैयार, आप देख सकते हैं साइडों से ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद इसे फ्रिज में एक एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख देंगे और फिर इसका मज़ा हम काफ़ी दिनों तक ले सकते हैं। हमारी ये चटाकेदार और टेस्टी लहसुन की चटनी बनकर तैयार है। आप हमारी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.